हिंदी दिवस के अवसर मुझे इस संविलन मुझे अश्राज महावित रहे जे आमंत्रम मिला था इस लिए ये मेरे लिए अत्यंत गोड़ों की बात है इसलिए मैं डाक्टर रमाजी का और डाक्टर मिश्रा जी का बहुत बहुत आवारी हुए अभी कुछ पुरानी बात है जब मैं अमुरिका के स्रीकॉंबरे में किसी भारत के मित्र के साथ रहता था ये 1990 के दश्रक्री ब अपने किसी भारतिया मित्र के पास देग रहता है तो हां एक नो जवान मिरा था वो कहने रगे मैं हंसराज का प्राद है तो मुझे ये इतनी दूरा अमुरिका में हंसराज करज के IT वारे इसे मिरा तो हंसराज करज का नाम सुखे मुझे बड़ी कुश्य नहीं हुश्य है और आज पर मुझे पता रहे हैं इंडिया तुगे हर साथ बिस्क करज का नाम चापते थे तो मैं बहुत ध्यान से पुटता था हंसराज करज का नाम हमेशा उपर आता है हमसराज परवार के इससे बड़ी कुश्य की बात भी हो से है असर में जब संथ 1975 में नामापुन में प्रथम विश्वा हिंदी संविरांग हुआ था और ये गोजना अपारित की गई गोजना की गई कि कि हिंदी संथ राष्ट्र की प्रदिकृत भाशा बनाए जाएगा तब से हिंदी की स्थिती में क्या प्रद्र कुन आया है या क्या नहीं आया है इस पर विचार करने के लिए आज का विशे नई दुनिया और नए भारत नई हिंदी बहुत समय उच्चित और सरानिया है तो मैं इस विशे कर कुछ पीपर तैयर क्या है और कर आज थोला नंबा हो जाएगा कर दस बजे मेरे सत्र में आके सुनने की कुरिपा करें क्योंकि मैं अपना धुरिष्ट को प्रस्ट करना चाहता हूं एक विदेशी होने के ना में मेरा धुरिष्ट को आप लोगों से कुछ अनोखा हो सकता है इसलिए आप प्रिपेर मेरा बाशान के मेरा प्यक्षा सुनने के लिए जरूर पधारे में धन्यवादे